हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब लोग मैं हूँ मोहिल स्वागत आपका यूट्यूब चनल एज्वाग पॉइंट पे यहां पर आपको मिलेंगे केरियर काउंसलिंग एक्जाम स्टेट लिए वीडियो तो दोस्तों आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ प्रिजेंट वहाँ आपके मैं मैं कोशन रहता है कि क्या जेई क्लियर किये बिना भी आईटी में एडमिशन लिया जा सकते हैं हा तो आप मेरे साथ बने रहें मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो उसको लाइक करें शेयर करें और जो बैल आइकन है उसको पुश करना ना भूलें जिससे के मेरे वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपको रेवलर मिलती रहे इसके अलावा अगर आप इसको पढ़ना भी चाते हैं तो आप मैं लिंक प्रोवैट करा हूँगा आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा वो ब्लॉग है उसमें जाकर आप इसको रेड भी कर सकते हैं तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारा वीडियो चलिए पहला जो ऑप्शन होगा वो होगा जैम जोइंट इसमें अप्लाय कर सकते हैं सिक्स सब्जेक्ट में एक्जाम होता है सब्जेक्ट हैं फिजिक्स केमस्री मैथ मैथमेटिकल स्टेस्टिकल स्टेस्टिकल और इसके अलाबा है जोलोजी और बायो टेकनोलोजी तो इसमें आप मसी कर सकते हैं आइटी में जाकर मुसली लगव में एक्जाम होता है 9-12 और 2-5 एक्जाम जो फॉर्म रिलीज होते हैं वो होते हैं September और October में इसके लावर जो एक्जाम होते हैं वो फैवरी में होता है तो दोस्तों इसके बास Second Option है गेट, Graduate Aptitude Test in Engineering, BTEC बाले जो बच्चे हैं इससे बलिवादी पढ़्चित हैं लेकिर मैं उन बच्चों को बताना चाहता हूं क्योंकि M.TEC करना चाहते हैं इसमें M.S.C की बिनावी आप इसको एक्जाम को दे सकते हैं और M.TEC के लिए एडिमिशन ले सकते हैं आपको M.TEC, M M.TEC plus PhD या direct PhD की डिगरी इसमें प्रोवाइड कराई जाती है Almost all IIT में M.TEC कराई जाती है इसके लावा IIT प्लस प्राइवेट इंस्टिटूट भी इसमें आपने या गेटी स्कोर के तुरू एडिमिशन देते हैं लगबग 25 सग्जेट में एक्जाम कंड़क्ट किया जाता है इसके लिए कोई एस लिमिट नहीं होती कोई भी अटेंप लिमिट नहीं होती है हर साल एक्जाम होता है लगबग February के स्टार्टि में एक्जाम होता है और जो form रिलीज होते हैं हो September औ October में होते है थर्ड एक्जाम की बात करते हैं UCD Undergraduate Common Entrance Examination for Design अगर आप एक Creative Fellow है अगर आपको डिजाइन एंट्रेस्ट है तो आप 10 प्लस 2 के बाद या IT में एडिमिशन ले सकते हैं UCD एक्जाम के थ्रूग दोस्तों बहुत अच्छा इसमें ऑप्शन होता है आपको बेसलर ओडिजाइन की डिगरी इसमें प्रोवाइट की जाती है और दोस्तों हर साल एक्जा अप्लाइ कर सकते हैं जन्होंने बीटेक किया है या ग्रेजियोशन अपना कम्प्लीट कर लिया है इसके लाबा कोई भी उनके पास 3-year डिप्लोमा डिग्री है और इसके बाद अगर आपने जीडी आर्थ डिप्लोमा 10 प्लस 2 के बाद 10 के बाद 5-year डिप्लोमा किया है तो इस और इस कोड़ सकते हैं इसमें लगबग सारी डिप्लोम इसकी सीट्स होती है इसमें कोई एस लिमिट नहीं होती और इसके बाद 5th option है आपका HSEE, Humanities and Social Science and Trans Examination. अगर आप Arts के student है, आपने 10th के बाद Arts, 11, 12th में Arts को opt किया है, तो आप निश्चिन्थ होकर इसमें अपनाय कर सकते हैं, आपको Master of Arts भी बढ़ने का मौका मिलेगा IIT के थुरू, लेकिन इसमें स्रिफ एक ही IIT अपना Admission Program चलाती है, वो है IIT Madras, सीट बहुत कम होती हैं और दो पोर्स आपको प्रोवाइट कराये जाते हैं, एक तो होता है Master in Development Studies and Master in English Studies, स्रिफ दो ब्रांच के लिए इसमें admission लिए जाता है, लेकिन आप इसके बारे में लोगों को नहीं पता होता, और IIT Madras इसका हर साल exam conduct कराता है, अगर आप Arts में Master करना चाहते हैं, तो इसमें 10 प्लस 2 के बाद apply कीजिए, आपको graduation और post graduation दोनों के degree एक साथ मिलेगी, 5-year program IIT Madras इसमें चलाता है, आपके लिए भैदरीन option है, इसके बाद 6 option की बात करता हूँ, आप इससे भलिवादी पश्चेतों के नहीं हैं तो जान लीजिए CAT, Common Admission Test, आपको इसमें MBA की डिगरी प्रोवाइट कराई जाती है, exam conduct तो IIM कराता है, लेकिन इसमें IIT, IISC और Unprivate Institute इसमें आपको अपना admission देते हैं, इसके बाद इसमें आपको MBA की डिगरी प्रोवाइट की जाती है, exam हर साल होता है, कोई इसकी attempt limit कोच नहीं होती, आप उसको बार बार भी दे सकते हैं, तो देखिए दोस्तों आपको मैंने 6 exam के बारे में बताया, आपको मैं इनकी detail वीडियो भी बना कर दूँगा, आप उसमें detail में जान पाएंगे कि जैसे example के तौर पर exam है कितनी बार आप qualify कर सकते हैं, कितनी बार exam दे सकते हैं, या फिर कौन-कौन से courses इसमें आपको available होंग इन सबकी detail जानकारी मैं आपको दूँगा, तो इन जानकारी के लिए आप मेरे साथ class बने रहें, धन्यवाद